हाँ मम्मी, चलिए मेरे साथ मेरे 1 साल के बेबी के शाम से रात तक के रूटीन में। तो आज मैंने dinner में बनाया है मूंग दाल वेजिटेबल दलिया। मैं सारी सब्जियों को काट के अ, घी में जीरे का तड़का लगा के एक साथ पका दूँगी, 3 सीटी लगाऊँगी कुकर में। और जब तक अ, दलिया पकेगा तब तक मैं दूसरा काम कर लूँगी, वो है बेबी की सफाई और मसाज की। तो सोने से पहले जो क्लीनिंग होती है, तो मैं कभी-कभी शावर भी दिला देती हूँ और कभी-कभी बस पानी से उसको पोंछ दूँगी। और उसको सर्दी हुई है तो मैंने उसको ज़्यादा कुछ किया नहीं और मसाज भी मैं ज़्यादा नहीं करती हूँ क्योंकि 1 साल की हो गई, कभी-कभी स्किप कर लेती हूँ क्योंकि टाइम बिल्कुल नहीं मिलता है। पर मैं पैर में हमेशा कोशिश करती हूँ कि उसे मसाज कर दूँ क्योंकि वो चलना शुरू कर दिया और अब मैंने कपड़ा चेंज कर दिया है। और नेक्स्ट है खाने की तैयारी, यहाँ पे दलिया बन के रेडी है और अब शुरू होता है दोनों माँ-बेटी का रियल वाला स्ट्रगल। तो वो जो टीवी में, रील्स में दिखता है ना कि बच्चे आराम से बैठ के खा रहे हैं, वो बहुत ही रेयर होता है या फिर बच्चा जब स्टार्टिंग में छोटा होता है तभी होता है। जब बच्चे 1 डेढ़ साल के हो जाएँगे तो बहुत बदमाशी करते हैं। तो आपकी आधी एक्सरसाइज ना बच्चों को खिलाने-पिलाने में हो जाती है और ये हमें पता है। तो वही यहाँ पे चल रहा है और बहुत खुशी होती है ना जब आपका बच्चा खा लेगा तो लगेगा अरे यार चलो आज का दिन तो बीता। मेरे लिए तो ये होता है चलो आज खा लिया, अब कल पता नहीं कैसा होगा। तो वही यहाँ पे मेरा सैटिस्फैक्शन वाला फ़ेज़ है, हम दोनों माँ-बेटी खुश हैं कि चलो आज का हो गया। और उसके बाद मैं उसे खाने के बाद तुरंत बेड पे नहीं ले जाती हूँ, अ, थोड़ा-सा उसको खेलने के लिए छोड़ देती हूँ ताकि उसका खाना भी अच्छे से पच जाए। और बहुत सारे बच्चे पॉटी भी करते हैं तो अगर वो सब भी है तो अपना क्लीन-व्लीन करके एक साथ बेड पे ले लिया। और यहाँ पे मैं उसकी होम रेमेडी की तैयारी कर रही हूँ। मैंने कच्ची हल्दी का जूस बना लिया ग्रेट करके और उसमें हनी मिला दूँगी क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी और सांस में भी थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। पर अगर आपका बच्चा 1 साल से कम का है तो आपको हनी बिल्कुल नहीं देना, इस बात का ध्यान रखना है। और मेरा बच्चा अब 1 साल से हो गया है तो मैं ये दे रही हूँ। और ये हनी और हल्दी वाला जो मिक्सचर है ना, हेल्दी होने के साथ-साथ बहुत टेस्टी लगता है। तो आप छोटे बच्चे से लेकर अगर आपका बच्चा 5-6 साल का, उसे कुछ कफ हुआ तो उसे भी दे सकते हो। और नेक्स्ट आ गई हमारी सोने की तैयारी, तो उससे पहले हम पूजा रूम में आके भगवान जी को प्रणाम करेंगे, thank you बोलेंगे और आ गए अपने बेडरूम में। और फिर पता नहीं ये कब तक चलेगा, तो आप लोग बाय बाय, गुड नाइट।